हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो अभी हम रीडिंग करने वाले हैं NO CONTACT वालों के लिए, जो भी NO CONTACT में है, सेपरेशन में है, अपने PARTNER से जिनकी बात नहीं हो रही है। तो अभी हम देखेंगे कि उनकी एक्चुअल में सच्ची भावनाएँ आपके लिए क्या हैं एंड वो आपसे कब तक कांटेक्ट करेंगे, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। ठीक है, सो शुरू करते हैं। गाइस ये बहुत बड़ी रीडिंग नहीं होगी, थोड़ी छोटी रीडिंग होगी, ठीक है, तो आपने थोड़ा सा मैनेज कर लेना है। और ये जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं आप सभी से रेजोनेट हो, अगर रेजोनेट ना हो तो उसके लिए सो सॉरी। एंड, uh, शुरू करते हैं आज की रीडिंग। प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ हमारे व्यूअर्स के PARTNER की सच्ची भावनाएँ क्या हैं NO CONTACT situation में। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए। ओके, क्वीन ऑफ कप्स, दो कार्ड निकल के आए हैं। Okay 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 okay, king of cups and the hierophant. आपको पता है तीनों मेजर आर्कानास आए हैं। हम्म, two of pentacles, two cards और निकाल लें। ओके, सो मुझे आपके PARTNER की जो you know bottom of deck की जो एनर्जी है फाइव ऑफ सोर्ड की है। देखो गाइस, मुझे पता है NO CONTACT में आपके PARTNER की सिचुएशन कैसी लग रही है। I feel क्योंकि यहाँ पे जो है king of queen of cups and king of cups है, सो आप सोलमेट और ट्विन फ्लेम्स हो सकते हो, ठीक है। ये भी चांसेस है कि आप लोग मैरिड हो और सेपरेशन में हो। मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ कि क्योंकि यहाँ पे queen of cups and king of cups के साथ ही दी हायरोफेंट की एनर्जी है, जो कि कहीं ना कहीं आपके मैरिज कार्ड को लेके बताता है, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे सिचुएशंस बता देती हूँ, मुझे जो सिचुएशंस अभी फील हो रही है, हो सकता है हाँ है आप हस्बैंड वाइफ हो, राइट, एंड आप दोनों एक दूसरे के साथ मैरिड हो, हो सकता है आपके बेबीज़ भी हो, नहीं भी हो सकता है, बट मुझे लगता है कि आपके PARTNER ना, कुछ लोगों के लिए बता रही हूँ जो लोग मैरिड हैं, ठीक है, मुझे लग रहा है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ठीक से नहीं ले रहे हैं। आप सेपरेशन में आपसे बात नहीं कर रहे, आपके पास लौट के नहीं आ रहे हैं, आपकी टेक केयर नहीं कर रहे, आपके बेबी की टेक केयर नहीं कर रहे हैं। हो सकता है वो किसी थर्ड पार्टी में हो, हो सकता है उन्होंने किसी और के लिए आपको छोड़ दिया हो या छोड़ा हो पहले। NO CONTACT में अभी जो मुझे लग रहा है वो जगल कर रहे हैं किसी दो सिचुएशन से और वो छोड़ नहीं पा रहे हैं, ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है। अभी वो किसी से तो, किसी के साथ तो उनकी you know मुझे उनकी एनर्जी ही थोड़ी cheating flirty kind of energy मुझे लग रही है। हो सकता है इस इंसान ने आपको लिटरली चीट किया हो। देखो जिन, जो मैरिड नहीं उनका भी मैं यही बता बता रही हूँ, कहीं ना कहीं मुझे आपके PARTNER और आपका लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप इमोशनल तो हो एक दूसरे को लेके। हो सकता है आप एक दूसरे से मैरिज करना चाहते हो या आपके PARTNER किसी और के साथ मैरिड है, ऐसा भी हो सकता है। थर्ड पार्टी कहीं ना कहीं कन्फ्यूजिंग का मुझे लग रहा है कि आप कंफ्यूज हो एक दूसरे के साथ। अगर आप मैरिड वाला कोई सीन नहीं है तो मुझे लग रहा है या तो आपके PARTNER की शादी कहीं और फिक्स हो रही है या कुछ ऐसा भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, ठीक है। और जिनकी अगर आपको पता है तो, और अगर ऐसा नहीं हो रहा तो मुझे लग रहा है कि आपके PARTNER ना, आपके PARTNER इमोशनल तो है आपको लेके, बट उन्होंने जो चीटिंग आपके साथ करी आप देख रहे हो। हो सकता है आपके PARTNER आपको बहुत ज़्यादा स्पाई कर रहे हो, बहुत ज़्यादा स्टॉक आपको कर रहे हो, ठीक है। बट मुझे ऐसा लग रहा है आपके PARTNER ने आपको इमोशनली बहुत बुरे तरीके से आपको मतलब हर्ट किया है, बट वो चाहते हैं अब अपना कप ऑफ लव देना आपको। मुझे लगता है आपको लेके वो बहुत ज़्यादा you know मुझे लग रहा है बहुत इमोशनल भी है आपको लेके, कहीं ना कहीं वो सोच रहे हैं आपकी तरफ आने का, ठीक है। मुझे लग रहा है वो लिटरली भगवान से प्रेयर कर रहे हैं, उन्हें अपनी गलतियों के लिए कहीं ना कहीं पछतावा हो रहा है कि उन्होंने ये माइंड गेम्स खेली है। बट नाउ अभी मुझे जो लग रहा है कि आपके PARTNER ना अभी भी कन्फ्यूज़न से बाहर नहीं निकले, हीलिंग नहीं हुई है। हो सकता है इतना ब्लेम, इतना ब्लेम गेम्स, मतलब मुझे पता कैसी एनर्जी आ रही है कि इनके दिमाग में लिटरली भूसा भरा है। मैं तो क्या बताऊँ आपको, एनर्जी से मुझे क्यों लग रहा है, क्योंकि मुझे लग रहा है ना कि या तो ये चीज़ों को देख के अनदेखा करें या इन्हें समझ ही नहीं आ रही ये चीज़ें, ऐसी एनर्जी है। क्योंकि देख के भी अनदेखा करने वाला, ये जो थ्री फोर कार्ड्स है ये कहीं ना कहीं मुझे यही बता रहे हैं कि आपके PARTNER ना ऐसे गलतफहमी में जी रहे हैं, गलती खुद करके भी ये सोच रहे हैं कि सामने वाला एक्शन लेगा, सामने वाला मेरे लिए ऐसा करेगा। ये ऐसी कन्फ्यूज़न में फंसे हुए हैं, बहुत ज़्यादा खुद को सेल्फिश एनर्जी मुझे लग रही है कि मैंने जो किया ठीक किया, या कुछ ऐसी एनर्जी उन्हें लग रही है। उन्होंने आपके साथ चीट किया होगा और कहीं ना कहीं उनके मूड स्विंग्स हो रहे होंगे, और मूड स्विंग्स में मुझे उनकी एनर्जी लग रही है कि सम टाइम उन्हें आपको खोने का बहुत डर लगता है, आप वो उनका मन करता है आपसे बात करने के लिए, सेकेंड ही पल उनका दिल कहीं भी आ जाता है, वो कहीं और बात करना स्टार्ट कर देते हैं। ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है क्योंकि वो अभी प्रॉपरली हील नहीं है, क्योंकि ये चीटिंग वाली एनर्जी है, ये भी आपकी गेम माइंड गेम्स की एनर्जी है। तो कहीं ना कहीं उन्होंने माइंड गेम्स खेला है, बट हो सकता है उन्हीं का माइंड गेम्स उनके ऊपर आ गया हो अब, और अब उन्हें फील हो रहा है कि अब मैं क्या करूँ, जब, जब मेरा सही टाइम था तब मैंने चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं किया, चीज़ों को संभाल के नहीं रखा, अब उन चीज़ों को कंट्रोल करके फ़ायदा क्या है कि कहीं ना कहीं चीज़ों को कंट्रोल करने का ट्राई कर रहे हैं, पर इन्हें नहीं पता कि चीज़ों को आप कंट्रोल करके नहीं रख सकते हो। रिलेशनशिप में आप चीज़ों को ज़बरदस्ती कंट्रोल नहीं कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि सामने वाला PARTNER आपका उसी हिसाब से चले जिस हिसाब से आप उसको चलाना चाहते हो। तो ये कन्फ्यूज़न के एनर्जी में मुझे अभी लग रहे हैं।
ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये लव नहीं करते हैं, आपके लिए इमोशनल भी है, आपसे you know prayer भी करे भगवान से कि आप इनके पास आ जाए, बट इनका दिमाग मूड स्विंग्स हो रहे हैं इनके। I feel इनकी सच्ची भावनाएँ कहीं ना कहीं इमोशनल तो है ही आपके लिए, क्योंकि मेजर आर्कानास है, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है छोटी छोटी चीज़ों से इनका दिमाग भटक जाता है, ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है। या फिर ये अभी ऐसे लोगों के कांटेक्ट में है और या थर्ड पार्टी में है जो बहुत डोमिनेटिंग है, जो खुद चीट कर रही है। अभी आपके PARTNER को ना आईना देखने के लिए मिल रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। उनके लाइफ में ना प्रॉब्लमें चली है, बहुत टेंशन में है, डिप्रेस्ड है, एंजाइटी है, गिल्टी है, बहुत ज़्यादा गिल्टी है उन्होंने जो भी आपके साथ गलत किया है। बट मुझे लग रहा है कि अभी वो अपना कर्मा भुगत रहे हैं। मैं आपको लिटरली बात बताऊं, अगर आप NO CONTACT में हो तो लिटरली अपना कर्मा भुगत रहे हैं। जैसे आपको चीट करके गए थे, लिटरली उनको भी कोई वैसे ही आईना दिखा रहा है, वैसे ही चीट की, चीटिंग की एनर्जी मुझे आ रही है, ठीक है, ऐसा मुझे दिख रहा है। अब देखते हैं क्या वो आपके पास वापस आएंगे, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, ठीक है। नियर फ्यूचर का है ये, नियर फ्यूचर के लिए देख लेते हैं उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए हमारे व्यूअर्स के PARTNER का नेक्स्ट एक्शन उनके लिए क्या होगा। हाँ जी, the empress, okay, bottom of deck का कार्ड है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स। देखो गाइस, उनका मुझे जो नेक्स्ट एक्शन लग रहा है वो आपके लिए स्टैंड तो लेना चाहते हैं, आपको कहीं ना कहीं आपके पास आना तो चाहते हैं, बट मुझे लग रहा है ना कि अब वो किस मुंह से आए, ये एनर्जी उनकी ऐसी है, किस मुंह से आए, जो हरकतें करी उसके बाद कांटेक्ट करने का सोच कैसे, you know, अगर ये सोचते हैं ना कि कांटेक्ट करूँ, बात करूँ, तो कहीं ना कहीं इनकी बात ये एकदम से बात, you know, अगर नंबर डायल भी करते, मैसेज टाइप भी करते तो वो कट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो गिल्टी में है, उन्हें अपनी गलतियों का पछतावा है, उन्हें लग रहा है अब आप एक्सेप्ट नहीं करोगे, ऐसी एनर्जी में, और वेट कर रहे हैं कि काश आप उन्हें एक बार उनसे खुद ही कांटेक्ट कर लें, ठीक है, ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है। कांटेक्ट कब तक करेंगे ये देखते हैं, क्योंकि कांटेक्ट तो करेंगे ही आपसे, बट कब तक करेंगे ये चीज़ देख लेते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं हमारे व्यूअर्स के PARTNER कब तक कांटेक्ट करेंगे। नाइट ऑफ कप्स, हाँ जी, देखो मुझे ऐसा लग रहा है आपके केस में जो मुझे लग रहा है फोर वीक्स और max to max one to two मुझे कहीं ना कहीं मंथ लग रहा है, इसके बीच में आपको लिटरली ये कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। अब इनकी ओर से कुछ मैसेजेस हम देख लेते हैं, ठीक है, ओके, और थोड़े मैसेजेस, ठीक है, कम मैसेजेस आए हैं ना, okay, so turn wise turn इनको देख लेते हैं। ओके, सबसे पहला कार्ड जो है वो है पाइसिस, आप या आपके PARTNER पाइसिस हो सकते हैं। सेकंड कार्ड है आपका एक्वेरियस, आप या आपके PARTNER एक्वेरियस भी हो सकते हैं, ठीक है। एंड टॉरस आप या आपके PARTNER हो सकते हैं, ठीक है, एंड स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं आप या आपके PARTNER, ठीक है। Next message for you, sometime I can't see myself when I am with you, I can only just see you. Okay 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 okay, मैं आपको किसी और के साथ नहीं देख सकता, तुम सिर्फ मेरी हो। हाँ, मुझे ये एनर्जी फील हो रही थी कि उन्हें ये अभी डर है आपको खोने का, ना। एंड आई रिस्पेक्ट यू, ये आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। मैं अपनी गलतियों के लिए बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ, I am sorry. So guys, ये थे आपके PARTNER की ओर से मैसेजेस आपके लिए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। एंड मैं प्रेयर करूँगी आप जितनी भी NO CONTACT में हैं, प्लीज़ वाहेगुरु आपको आपके PARTNER से मिलवाएं। आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आएँ एंड आप हमेशा खुश रहें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। एंड, uh, मैं ट्राई करूँगी गाइस कि टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर होने के बाद मैं आपके, uh, लिए you know free reading session करने का ट्राई करूँगी, ठीक है, जिसमें आपके क्वेश्चन आंसर को आंसर करूँगी मैं, ठीक है, जितने भी क्वेश्चंस हैं उनका आंसर करूँगी। And thank you so much जिन्होंने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, मुझे सपोर्ट किया है। आई विश कि मैं आपकी लाइफ में यू नो अच्छी अच्छी रीडिंग्स लेके आऊँ, आपको गाइड कर सकूँ। And thank you so much. And मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें।